ममता की स्कूटी को लेकर इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तंज कसा है। नंदीग्राम में स्कूटी गिरना तय है, हम क्या करें? भवानीपुर से स्कूटी नंदीग्राम की ओर मोड़ी क्यों? दीदी हम भला चाहते हैं, नहीं चाहते कि आपको चोट लगे। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये कहते हुए कहां निशाना साध रहे हैं, जरा सुनिए।
कुछ दिन पहले जब आपने स्कूटी संभाली तो सब लोग प्रार्थना करते थे आप सकुशल रहे, आपको चोट न लग जाए। अच्छा हुआ आप गिरी नहीं, नहीं तो जिस राज्य में वो स्कूटी बनी है उस राज्य को ही अपना दुश्मन बना लेती।
अर्जुन सिंह हमारे साथ मौजूद हैं, भारतीय जनता पार्टी के सांसद। नंदीग्राम में स्कूटी गिरना तय है। नंदीग्राम का ये जो सुपरहिट मुकाबला है, ये सबसे दिलचस्प, सबसे ज्यादा कांटे की टक्कर होने जा रही है अर्जुन सिंह साहब, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन आप मानते हैं चुनौती बहुत बड़ी है शुभेंदु अधिकारी के सामने नंदीग्राम में, क्योंकि मुकाबला बंगाल की सबसे बड़ी नेता से, वो चेहरा जो सबसे बड़ा चेहरा है बंगाल की सियासत का, ये तो आप मानेंगे?
देखिए, बंगाल के इतिहास में जब परिवर्तन आया ना, तो परिवर्तन में मुख्यमंत्री का भी हारना तय हो जाता है।
हाँ,
आप देखे होंगे बुद्धदेव भट्टाचार्य जी भी हारे थे और Mamata Banerjee भी जी भी हारेंगे।
हम्म हम्म
अगर उनको हार का डर नहीं रहता तो भवानीपुर से नंदीग्राम नहीं जाती।
हम्म
नंदीग्राम में उनका जो डेमोग्राफी उनको मिला था वो कहीं ना कहीं से उनको लगता था कि वो जीत जाएंगे, लेकिन नंदीग्राम में निश्चित रूप से Mamata Banerjee जी हार रही हैं और स्कूटी गिरना सही में उनका तय है।
हम्म
स्कूटी वहाँ चलेगा नहीं, वहाँ तक पहुँच भी नहीं पाएगा जहाँ तक मुझे ख्याल है। और Mamata Banerjee जी पूरे बंगाल में आप देखे होंगे जिस दिन उन्होंने घोषणा की थी अपने चुनाव के प्रार्थियों का नाम, तो उसमें उन्होंने कहा, एक बात और भी कहा था कि टालीगंज से भी मैं लड़ सकती हूँ।
हम्म
तो भवानीपुर छोड़ के अब टाली नंदीग्राम गई और नंदीग्राम से अब टालीगंज के तरफ भी रुख मोड़ सकती हैं।
हम्म
पहले चुनाव, पहले फेज में चुनाव है और चुनाव का उनको समझ में आ ही जाएगा कि चुनाव किसके पक्ष में जा रहा है, तो वो निश्चित रूप से अब आगे में देखिएगा कि वो टालीगंज से भी नॉमिनेशन भरेंगी Mamata Banerjee जी।
हम्म ठीक है, मान।
कहीं।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ TV nine Bharatvarsh पर।